नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel पर, जहां हम आपको साप्ताहिक राशिफल से अपडेट करते हैं और आपको बताते हैं कि कैसा रहेगा आपका साप्ताहिक राशिफल 1 से 7 अप्रैल 2024। हम आपको बताएंगे कि दिन कौन कौन से काम नहीं करने चाहिए ताकि आपका दिन शुभ और मंगलमय हो। परंतु पहले हम आपको बताएंगे आपका साप्ताहिक राशिफल ताकि आप अपने आगामी कार्यों की तैयारी कर सकें। हमारे चैनल पर आपको रोज नई नई जानकारी और राशिफल मिलेगा, इसलिए आप हमें सब्सक्राइब करें ताकि आप कोई भी अपडेट न छोड़ें। मेष राशि। मेष राशि के जातकों को इस हफ्ते अपने स्वास्थ्य का ध्यान अधिक देने की आवश्यकता होगी। एक अच्छा आहार खाने, पर्याप्त नींद लेने और नियमित रूप से व्यायाम करने से आपका स्वास्थ्य बना रहेगा। युवाओं पर वाणी का प्रभाव बढ़ेगा, इसलिए अपनी वाणी को सही दिशा में इस्तेमाल करते हुए जीवन में आगे बढ़े। इस सप्ताह आप आदर्श मेजबान साबित होंगे। घर पर मेहमानों का आगमन होगा और वह आपकी मेहमान नवाजी से प्रसन्न होंगे। आपकी लाइफस्टाइल आपकी सेहत को दुरुस्त रखने में सफलता दिलाएगी। वृष राशि। इस हफ्ते आप अपने पेशे में कुछ अनुकूल परिवर्तनों का अनुभव कर सकते हैं, जैसे कि नई संभावनाएं या सहयोग। जब पैसे की बात आती है तो अपने खर्चों पर नजर रखें और अनावश्यक ऋण लेने से बचें। जो युवा रोजगार की तलाश कर रहे हैं, उन लोगों को अभी कुछ समय और इंतजार करना पड़ सकता है। घरेलू विवादों को कोर्ट में ले जाने के बजाय उन्हें आपसी बातचीत से सुलझाने का प्रयास करें। सेहत का मामला तो सामान्य ही रहेगा, लेकिन यदि आपने किसी तरह की लापरवाही की तो तबीयत बिगड़ना तय है। mithun rashi. इस सप्ताह mithun rashi के लोगों को अपने मानसिक और भावनात्मक कल्याण को प्राथमिकता देनी चाहिए। आत्मदेखभाल आवश्यक है और आपको आवश्यकता पड़ने पर प्रियजनों से सहायता लेनी चाहिए। एक दूसरे के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा। परिवार में भविष्य की योजनाओं को ध्यान में रखते हुए जो भी योजना आपने पहले बनाई थी, उस दिशा में आगे बढ़ते हुए नजर आ सकते हैं। सेहत का मामला इस सप्ताह सामान्य ही रहने वाला है, लेकिन जागरूक बने रहना होगा। kark rashi. इस हफ्ते देखभाल गतिविधियों में शामिल होकर अपने शारीरिक और भावनात्मक स्वास्थ्य को प्राथमिकता देने के लिए समय निकालें। युवा अपने पार्टनर की भावनाओं और मजबूरियों को नजरअंदाज न करें, बल्कि उन्हें समझें और उनके साथ संबंध जारी रखें। जीवन साथी की सेहत को लेकर आप थोड़े चिंतित हो सकते हैं। यदि उन्हें चिकित्सा की जरूरत है तो इलाज कराएं। छोटी मोटी समस्याओं को छोड़ दें तो आपका स्वास्थ्य इस सप्ताह सामान्य ही रहेगा। singh rashi. इस हफ्ते शारीरिक गतिविधि में शामिल होकर और पौष्टिक आहार खाकर इसका लाभ उठाएं। आप अपने पेशे में कुछ अनुकूल परिवर्तनों का अनुभव कर सकते हैं। युवाओं को मन माफिक सफलता पाने के लिए कड़ी मेहनत करनी होगी। उनके लिए यही एकमात्र विकल्प हो सकता है, इसका और कोई शॉर्टकट नहीं।
परिवार में जो भी संचित धन है उसमें इस सप्ताह अच्छी वृद्धि होने की संभावना दिख रही है। मौसमी बीमारियों के प्रति सचेत रहें और अपने खानपान पर भी बहुत ध्यान रखें। kanya rashi, इस हफ्ते स्वयं की देखभाल को प्राथमिकता दें और जरूरत पड़ने पर प्रियजनों से सहायता लें। आप अपने पेशे में कुछ अनुकूल परिवर्तनों का अनुभव कर सकते हैं। लव लाइफ है तो खट्टी मीठी तकरार बनी ही रहेगी, इसको लेकर संबंधों में दरार न आने दें। पारिवारिक समस्याओं का समाधान ढूंढने में आपको अपने जीवन साथी का पूरा सहयोग मिलेगा। समस्याएं उनके साथ शेयर करें। पेट संबंधी दिक्कत बढ़ने की संभावना दिख रही है। अपने खानपान को नियंत्रित रखें और पौष्टिक ताजा भोजन ही करें। तुला राशि, इस हफ्ते अपने मानसिक और भावनात्मक कल्याण को प्राथमिकता देनी चाहिए। आत्मदेखभाल आवश्यक है और आपको आवश्यकता पड़ने पर प्रियजनों से सहायता लेनी चाहिए। आप अपने पेशे में कुछ अनुकूल परिवर्तनों का अनुभव कर सकते हैं। समय और ऊर्जा दोनों का ठीक से प्रबंधन न कर पाने से युवाओं का कार्य पूरा करने में बाधा आ सकती है। बच्चों से जुड़ी कोई अच्छी खबर आपके और आपके परिवार के लिए खुशी का बड़ा कारण बनेगी। सेहत ठीक रखने के लिए आपको अधिक से अधिक पानी का सेवन करना चाहिए ताकि शरीर में एसिडिटी आदि न होने पाए। वृश्चिक राशि, इस हफ्ते शारीरिक गतिविधि में शामिल होकर और पौष्टिक आहार खाकर इसका लाभ उठाएं। किसी भी तरह का सौदा करते समय जरूरी जांच पड़ताल अवश्य ही कर लें ताकि बाद में परेशान न होना पड़े। आप अपने पेशे में कुछ अनुकूल परिवर्तनों का अनुभव कर सकते हैं। युवाओं को इस सप्ताह आलस्य और घमंड से बचना होगा, नहीं तो आपकी प्रगति बाधित हो सकती है। परिवार के प्रति भावनात्मक लगाव बढ़ने से आपका दाम्पत्य जीवन खुशहाल रहेगा। इसे ऐसा ही बनाए रखने का प्रयास करें। सेहत और रिश्ते दोनों का ही ध्यान रखना होगा। जरा सी चूक दोनों ही मामलों में असर डाल सकती है। धनु राशि, इस हफ्ते अपने स्वास्थ्य पर अधिक ध्यान देने की आवश्यकता हो सकती है। स्वयं की देखभाल को प्राथमिकता दें और जरूरत पड़ने पर प्रियजनों से सहायता लें। निवेश के लिए कोई अच्छा प्रोजेक्ट मिल सकता है। युवा जिन कार्यों में पारंगत हैं उन कार्यों को प्राथमिकता दें और अन्य कार्यों को बाद में करें तो अच्छा रहेगा। परिवार के वरिष्ठ सदस्यों की सलाह और भावना को नजरअंदाज करने से बचें, उनका सम्मान करें। सेहत के मामले में पैरों में मोच आ सकती है या फिर फ्रैक्चर भी हो सकता है, इसलिए चलते समय सजग रहें। मकर राशि, इस हफ्ते व्यापारी किसी व्यावसायिक डील को करते समय सजगता बनाए रखें, अन्यथा आपकी गलती फायदे को नुकसान में बदल सकती है। युवा अपने मित्रों के बीच में स्वार्थी तत्वों की पहचान करें और ऐसे लोगों से दूरी बनाकर चलें, इसी में भलाई है। परिवार में बच्चों के करियर और विवाह को लेकर चिंता हो सकती है। ईश्वर ने सभी कार्यों के लिए समय निर्धारित कर रखा है, इसलिए परेशान न हो।
सेहत को ठीक रखने के लिए आपको किसी भी तरह के तनाव से बचकर रहना होगा। कुंभ राशि, इस हफ्ते व्यापारी किसी व्यावसायिक डील को करते समय सजगता बनाए रखें, अन्यथा आपकी गलती फायदे को नुकसान में बदल सकती है। युवा अपने मित्रों के बीच में स्वार्थी तत्वों की पहचान करें और ऐसे लोगों से दूरी बनाकर चलें, इसी में भलाई है। परिवार में बच्चों के करियर और विवाह को लेकर चिंता हो सकती है। ईश्वर ने सभी कार्यों के लिए समय निर्धारित कर रखा है, इसलिए परेशान न हो। सेहत को ठीक रखने के लिए आपको किसी भी तरह के तनाव से बचकर रहना होगा। मीन राशि, इस हफ्ते कारोबारियों को अपने व्यवसाय के संबंध में कोई निर्णय लेना है तो इस फील्ड के अनुभवी लोगों से मार्गदर्शन लेने के बाद ही फैसला करें। युवा प्रेम प्रसंग में पड़कर अपने करियर के साथ समझौता न करें, करियर पर इसका प्रभाव न पड़ने दें। इस सप्ताह आप परिवार के दूसरे सदस्यों की परेशानी दूर करने का प्रयास करते हुए नजर आएंगे। मांसपेशियों की एक्सरसाइज करते रहें क्योंकि मांसपेशियों का दर्द आपको परेशान कर सकता है। इस प्रकार सभी राशियों के लिए साप्ताहिक राशिफल विभिन्न रहेगा। आप अपनी राशि के अनुसार निर्णय लें और अपने लक्ष्यों की ओर अग्रसर हों। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।